नमस्कार किसान भाइयों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का कृषि जानकार यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं मनीष धाकड़। दर्शकों, मैं हूं बड़वन गांव में जो कि जिला मंदसौर में है और यहां पर मैं आया हूं विकास जी से मिलने। विकास जी धाकड़ साहब हमारे साथ में खड़े हुए हैं और इस वीडियो में जो है बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है जो कि हमारे किसान भाइयों के सामने रखना बहुत ज़रूरी है और उसको क्लियर करवाना ज़रूरी है। और क्लियर ऐसे व्यक्ति से करवा रहे हैं जिन्होंने खुद ऐसा अनुभव किया है और इस अनुभव को आपके साथ में वो साझा करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको मुद्दा बता देता हूँ क्या होता है दर्शकों। इस साल लहसुन का यूँ कहें कि स्वर्णिम साल चल रहा है। काफ़ी दो तीन सालों में, चार सालों में ऐसा अनुभव आता है कि ऐसे भाव मिलते हैं, बहुत बढ़िया भाव लहसुन के मिल रहे हैं। अभी वर्तमान में अगर मैं बात करूं दर्शकों तो हमारा नीमच मंडी भाव यूट्यूब चैनल है जो आप सभी देखते हैं, जिस पर भाव आपको बताए जाते हैं क्वालिटी के साथ में लहसुन के। उसमें 8 नवंबर 2023 के दिन एक लहसुन का लोड आया था जो कि दो बॉक्स का ही लोड था। क्वांटिटी की बात करें तो लगभग साठ पैंसठ किलो के आसपास माल था। वो बिका था इकतालीस हज़ार रुपये प्रति क्विंटल। उसके साथ में उन्हीं किसान भाई का माल था जो कि अट्ठाईस हज़ार रुपये प्रति क्विंटल बिका था। उन्हीं का माल था अट्ठारह हज़ार तीन सौ रुपये प्रति क्विंटल बिका था। क्वालिटी अच्छी थी, उससे थोड़ी कम अच्छी थी और एक थोड़ी ज़्यादा कम अच्छी थी, तो बहुत बढ़िया भाव मिला था। हमने उस वीडियो को अपलोड किया नीमच मंडी भाव यूट्यूब चैनल पर। उसके नीचे दर्शकों जो समझदार किसान है उन्होंने इस बात को माना, सामने वाले किसान भाई जिन्होंने अच्छी क्वालिटी बनाई थी उनको बधाई दी कि आपको बहुत बहुत बधाई हो कि आपने इतनी अच्छी क्वालिटी बनाई है कि मंडी में जो है ऐतिहासिक भाव पर बिकी है। लेकिन कुछ किसान भाई ऐसे अभी भी हैं, क्योंकि हमारी कोशिश दर्शकों लगातार आपको साल दर साल उन किसान भाइयों से मिलवा रहे हैं, उनकी जो अनुभव है आपके साथ में साझा करवा रहे हैं कि आप भी अच्छी क्वालिटी बना पाएँ। तो हम ये कोशिश कर रहे हैं साल दर साल किसान भाई जो समझ रहे हैं, जागरूक हो रहे हैं, वो अच्छा भाव भी कमा रहे हैं। काफ़ी किसान भाई मंडी में मिलते भी हैं और इस चैनल पर कृषि जानकार पर कपिल जी धाकड़ रियावन वाले जो हैं अपने सालों का अनुभव जो उनके पापा का है और उनका खुद का है आपके साथ में साझा करते हैं, आपको अच्छी क्वालिटी बनाने के लिए प्रेरित करते हैं, जानकारी देते हैं। तो आज जो ये मुद्दा है कि जो किसान भाई अभी भी ये कमेंट कर रहे हैं या फिर अभी भी जिनके मन में ये बात है कि ऐसा नहीं हो सकता है, इसमें कोई झोल जाल है या फिर कोई व्यापारी से सेटिंग हो जाती है किसान की, या फिर मनीष भाई जो है भाव बताते हैं ये भी किसान और व्यापारी से मिले हुए हैं, तो इसके लिए इसको मैं क्लियर करने के लिए आया हूँ। अभी आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी, लेकिन मैं आपको ये एक बात का विश्वास दिला दूँ कि जब तक आप इस बात को स्वीकार नहीं करते हैं कि आप कहीं ना कहीं अपनी खेती में जो है नई तकनीक को नहीं अपना रहे हैं, नई जानकारी को नहीं अपना रहे हैं, नई जो खाद है, नए जो ट्रीटमेंट्स हैं, समय समय पर इंसेक्टिसाइड फंगिसाइड के जो उपचार हैं वो अगर आप नहीं कर रहे हैं और उसके बाद में आपकी अगर क्वालिटी नहीं निकल रही है और मंडी ले जाने पर अच्छे भाव पर नहीं बिक रही है, तो इसमें सिर्फ और सिर्फ हमारी जो खेती में जो हम कमी रख रहे हैं सिर्फ उसका दोष है। उसके अलावा अच्छे भाव पर बेचने वाले किसान का कोई दोष नहीं है। आप अगर सफल नहीं हो रहे हैं तो आप अपनी असफलता का जो ठीकरा है वो सफल किसान पर नहीं फोड़ सकते हैं। ये इसीलिए बात उठी है दर्शकों, क्योंकि जो अच्छी क्वालिटी का वीडियो डालते हैं उस पर कुछ ही किसान भाई होते हैं जो इस तरीके के कमेंट करते हैं। तो मैं आज विकास जी के पास में खड़ा हूं और विकास जी से मैं आपको इस चीज़ का जो इनका अनुभव है, क्योंकि ये उस समय से जब आपकी जो ये सोच है, जो किसान भाई इस तरीके के कमेंट करते हैं, उस सोच से लगा करके आज एक ऐसी मुकाम पर आके खड़े हुए हैं जब ये खुद मानते हैं कि जो ये वो उस समय पर सोचते थे वो चीज़ गलत थी और आज जो है इस बात को मान चुके हैं कि क्वालिटी बनाने पर बहुत अच्छा पैसा मिल सकता है। स्वागत है विकास जी आपका और आपका अमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
जी नमस्कार भैया।
मुझे पता है इस समय पर खेतों में बहुत काम चल रहे हैं, लेकिन फिर भी आपने समय निकाला है, इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ।
जी।
सबसे पहले आप अपना परिचय दे दीजिए
<clears throat> मैं विकास धाकड़, गांव बड़वन, जिला मंदसौर, मध्य प्रदेश से। जी।
और आपकी क्वालिफिकेशन बता दीजिए।
बीबीए ग्रेजुएट हूँ।
ग्रेजुएट है, ये ग्रेजुएट है।
जी।
ग्रेजुएशन करने के बाद में खेती इन्होंने चुनी है, उसका कोई कारण?
जी। खेती देखो हमारा पारंपरिक कृषि हमारा व्यवसाय है और हम हमने बिजनेस किसी अपनी नौकरी व्यवसाय को नहीं चुनते हुए हमने खेती के व्यवसाय को, अपने घर के व्यवसाय को ही चुना और हमने इसमें अच्छा से फोकस करके अच्छे से ध्यान देके हमने अच्छा इससे यहीं से मुनाफा एक नौकरी के तौर पर इसको व्यवसाय व्यापार समझ से खेती करना उद्देश्य समझ।
हाँ, तो उससे नौकरी की बजाय खेती को व्यवसाय चुना और खेती में जो है आप बहुत अच्छा आपका अनुभव रहा है।
जी। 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 जी बराबर।
तो सबसे पहले तो मैं विकास जी जिस मुद्दे पर आपसे बात करना चाहता हूं, जो कि मुख्य मुद्दा है, क्या है कि अभी तक कुछ किसान भाई ऐसे हैं जो कि ये सोचते हैं कि मनीष भाई जो खेतों में जाकर के जानकारी दे रहे हैं या फिर मंडी से जो अच्छे अच्छे भाव बता रहे हैं, जो क्वालिटी बिक रही है, उसमें कोई ना कोई झोल जाल है।
जी।
तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, आपको लहसुन की खेती करते हुए व्यक्तिगत रूप से कितना समय हो चुका है?
मुझे व्यक्तिगत रूप से अभी आठ दस वर्ष हुए साल हुए हैं।
आठ दस साल हुए हैं।
जी जी खेती के।
अच्छा, इन आठ दस सालों से लगातार आप लहसुन की खेती भी कर रहे होंगे?
हाँ, मैंने ऊटी की लहसुन का भी काफ़ी समय से काम किया। उसके बाद मैं अपनी अपनी देसी लहसुन जो रियावन सिल्वर जिसको अपन बोलते हैं, इसका मैं चार वर्ष से रेगुलरली कंटिन्यू कर रहा हूँ।
जी जी, कंटिन्यू कर रहे हैं।
जी।
इस वर्ष आपने सबसे ऊंचे भाव पर लहसुन जो बेची है उसका क्या रेट रहा था?
जी। इस वक्त ऊंचे रेट में देखें हमारा बीस इक्कीस हज़ार से हमने चालू किया था, जो उनतीस हज़ार रुपये एक दिन हाईएस्ट रेट भी बेचा है मंदसौर मंडी में हमने।
उनतीस हज़ार रुपये प्रति क्विंटल भी बेचा है।
जी।
क्वालिटी वाकई बहुत जोरदार थी और इसीलिए बिकी थी।
जी जोरदार। जी बराबर।
अच्छा, चार साल से आप रियावन का जो है उत्पादन ले रहे हैं या फिर ये बढ़िया क्वालिटी है इसका उत्पादन ले रहे हैं। इससे पहले जो लहसुन थी उस समय का जो आपका अनुभव था, जो आपने मेरे साथ साझा किया था, क्या उस समय पर जब आप इन लहसुन के भाव देखते थे कि लहसुन बीस हज़ार बिकी है, पंद्रह हज़ार बिकी है, बाईस हज़ार बिकी है, तो क्या आपका अनुभव रहता था उस समय जब आप क्वालिटी थोड़ी सी हल्की बना रहे थे?
जी। जी। जी बराबर। हाँ हाँ पंद्रह बीस हज़ार। जी। देखो उस समय हम लोग लहसुन खेती करते थे तो इतना विशेष उस पर फोकस है, इतना ध्यान नहीं देते थे।
जी।
ये लहसुन लगाना है, लहसुन लगा दी जी, उसको पानी देना है पानी दे दिया, खाद देना है खाद दे दिए, दवाई छिड़की तो टाइम से छिड़कवा हुआ नहीं हुआ तो जैसे जैसे लहसुन कम पैदा कर लेते।
जी। जी जी।
लेकिन जो क्वालिटी जो आज के टाइम पे जो बिक रहा है मंडी में, जो हमारा भी बिक रहा है जो रियावन सिल्वर, ऐसी क्वालिटी हम नहीं बना पाते थे उस टाइम, क्योंकि उस तरह से खेती को उस टाइप से नहीं करते थे, उसको इतना ध्यान दे के खेती या उसको उस तरीके से नहीं करते थे, इस कारण से
जी। हाँ। तो उस समय आपके मन में क्या रहता था? क्या आप विश्वास मानते थे कि ये ऐसा बिक सकता है या फिर?
नहीं। जी, तो उस समय हमको भी, हम जो बाजार देखते थे, मंडी जाते थे हम लहसुन लेके, तो हमारा लहसुन बिकता था दो हज़ार रुपये, ढाई हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये।
जी।
और जो अच्छी क्वालिटी का किसान का माल आता था तो हम लोग भी उसको जाकर देखते थे तो कि पंद्रह हज़ार रुपये, तो हमको बहुत रेट लगता है उस टाइम पे पंद्रह हज़ार बहुत मायने रखता था। आज से आठ पाँच सात आठ दस साल पहले की बात करें अपन तो तो पंद्रह हज़ार रुपये आज उस टाइम की तौर पे आज बहुत मायने रखता था।
जी जी। हाँ। जी जी जी।
तो हम जी।
तो आप ये ये अनुभव होता था आपको कि यार ये कैसे संभव है या फिर आपके मन में कुछ ऐसा आता था कि आ, ऐसा कैसे हो सकता है?
जी बराबर आता था। हम सोचते थे यार ऐसा कैसे हो सकता है यार अपन भी तो लहसुन पैदा तो हमने धीरे धीरे उनसे जो वीडियो के ऑप्शन या लहसुन जो अच्छी क्वालिटी पैदा कर उनसे जानकारी ली, उनसे बात करी, उनसे उनकी खेती को देखा, उनके प्लॉट देखे हमने, उस तरीके से हमने उनसे लेके उस खेती को हमने भी उसको चेंज किया, एडॉप्ट किया, चेंज किया।
जी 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 जी। एडॉप्ट किया आपने? जी।
धीरे धीरे हमको भी एक दो एक दो साल लगे।
हाँ हाँ।
हम भी शुरू साल फ़र्स्ट साल ऐसी क्वालिटी नहीं बना पाए, जो एक्सपोर्ट क्वालिटी जो हम आज बेच रहे हैं ऐसी क्वालिटी हमको शुरू साल रियावन सिल्वर लगा के नहीं बना पाए, लेकिन उसके बनाने के लिए हमको भी उसके सीखना पड़ा।
जी जी। हाँ। जी जी।
साल दो साल हमको दो साल लगे, तीन तीसरे साल तीसरे साल थोड़ी अच्छी क्वालिटी बनी, चौथे वर्ष अच्छी क्वालिटी हम जी।
तो आ, उस समय पर आपने अनुभव बताया कि उस समय पर आप भी आपको भी लगता था कि यार ये कैसे संभव है।
जी जी बराबर
लेकिन जब आपने क्वालिटी बना ली है और आज जब आपने अच्छे भाव पर बेची है तो आप अभी का अनुभव क्या है?
बना
आप मानते हैं कि वाकई में खेती को अगर तरीके से किया जाए और क्वालिटी निकाली जाए तो पैसा कमाया जा सकता है?
जी जी नहीं बराबर मानते हैं ना सर, क्योंकि हमने इसको उस तरीके से खेती की, जैसा हमने <coughs> लहसुन का ऐसी क्वालिटी बनाई, ऐसा माल पैदा किया तो बनाया, तो मंडी में लेके जब गए तो उसका आकर्षक बाजार मिला, भाव मिला, तो हमने को विश्वास हुआ कि यार नहीं ये सत्य है, ओरिजिनली है कि अपन आज से चार साल पहले बात करते थे कि यह लहसुन ऐसे बिकता है क्या मंडी में, तो व्यापारियों की किसानों की कुछ आपस में मेल जोल होगी कि हम बात कर लेते होंगे पहले कि यार हम ये रेट भर देंगे, तुम इतना इतना रेट रहेगा तेरा, तो ये बात हमको भी लगी, हमको लगा हम भी हमने बेचा तब हमको पूरा पैसा मिला, अच्छा फायदा मिला, अच्छा उत्पादन लेके अच्छा लहसुन बेचा, अच्छे रेट भाव पर, ऊँचे भाव पर।
हाँ। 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 हाँ हाँ। जी जी। तब जाकर के आपको आज आप इस स्थिति में हैं।
आज बराबर जी।
तो विकास जी से मिलाने का आपको विकास जी से संपर्क कराने का यही उद्देश्य हमारा था कि इनके दोनों अनुभव रहे हैं। एक समय पर जब लहसुन अच्छे भाव पर ऊँचे भाव पर बिकता था उस समय पर यह सोचना कि ये कैसे संभव है।
जी।
और जैसा कि आज हमारे कुछ किसान भाई कमेंट कर देते हैं कि मेल जोल है झोल जाल है कुछ ना कुछ ऐसी बात है। लेकिन आज जब खुद ने क्वालिटी बनाई खुद ने फोकस किया खेती में ध्यान दिया नए तरीके अपनाए नई तकनीक को अडॉप्ट किया उसके बाद में जब आज खुद की क्वालिटी उनतीस हज़ार रुपये प्रति क्विंटल हाईएस्ट जब बेची है तो आज इनके जो सारे विचार हैं वो बदल गए हैं चेंज हो गए हैं और ये मानते हैं कि वाकई में ये संभव हो सकता है आप भी जो है पैसा कमा सकते हैं।
जी। बराबर जी।
तो किसान भाइयों मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि इस भ्रम से दूर हो जाइए कि ये संभव नहीं है। खेती में ध्यान दीजिए खाद का बराबर उपयोग कीजिए इंसेक्टिसाइड फंगीसाइड माइक्रोन्यूट्रिएंट लहसुन को जिन चीज़ों की आवश्यकता होती है वो समय समय पर दीजिए ध्यान दीजिए और क्वालिटी बना करके लेकर के आइए किसान भाइयों। मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ पिछले दो या तीन सालों में कृषि जानकार और मैं अपनी कहूँ तो मैं भी खेतों खेतों तक गया हूँ मेरी पूरी कोशिश रही है मैंने अपने खाली समय को।
केवल आप सभी के लिए इन्वेस्ट किया है, क्योंकि आप सभी मुझसे जुड़े हुए हैं, आपका बहुत प्यार, बहुत सहयोग, बहुत आशीर्वाद मिलता है मुझे। इसके लिए मैं अपने खाली समय को भी आपके लिए इन्वेस्ट करता हूँ, यहाँ तक आता हूँ। और काफ़ी किसान भाइयों को जो है जब मंडी में आते हैं कि आपने जो जानकारी दी थी उस तरीके से खेती करी, बहुत फ़ायदा हुआ। कपिल भैया ने बहुत अच्छी अच्छी जानकारी आपको उपलब्ध करवाई है। कपिल भैया का जितना योगदान किसानों की क्वालिटी बनाने के लिए है, उतना शायद ही दर्शकों अभी तक आपको यूट्यूब के माध्यम से मिला होगा। हमारे जो किसान भाई जिनसे हम आपसे आपसे मिलवाते हैं, बड़वन गांव के हैं, नगरी गांव के, धमनार तक गए हैं, नवेली गए हैं, आपके रियावन गए हैं, तो इसकी कोशिश जो है हम कर रहे हैं इसीलिए कर रहे हैं ताकि आप भी जागरूक हो सकें। जागरूक होना जरूरी है और इस छोटी संकीर्ण जो सोच है कि ऐसा संभव नहीं है, जो किसान भाई हैं बढ़िया क्वालिटी बढ़िया भाव पर बेच रहे हैं, वो कोई साठ गांठ कर लेते हैं, मेल जोल कर लेते हैं, झोल जाल कर लेते हैं। इस छोटी मानसिकता से निकल जाइए किसान भाइयों, क्वालिटी बनाइए, मंडी आएंगे, पैसा मिलेगा, जिंदगी बदलेगी। दर्शकों, मैंने काफी किसान भाइयों की जिंदगी बदलते हुए देखी है। ये लहसुन है दर्शकों, किसी की भी जिंदगी बदल सकती है, केवल इसको आपको ध्यान से खेती करना होगी। मुझे पूरी उम्मीद है इस वीडियो को देखने के बाद में आपके भ्रम दूर होंगे और आप खेती में बराबर ध्यान लगाएंगे और जो आपको जानकारियां दी जा रही है वो जानकारियां अडॉप्ट करके उनको अप्लाई करेंगे तो आप भी जो है अच्छी क्वालिटी बना पाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।